सावन महीने का आगमन हो चुका है, तो आइए आज बनाते हैं हम कुछ मीठा। कुछ ऐसा बनने वाला है जो सदियों से स्पेशली सावन के महीने में ही बना के खाया जाता है। उस पकवान का नाम है पूड़ा, जो बहुत हेल्दी होता है क्योंकि गेहूं के आटे में गुड़ को मिला के इसे बनाते हैं। कैसे इसे लोहे के तवे पे बिना चिपके हम बनाएं, कैसे इसे केवल एक चम्मच घी में बनाएं, ये सब कुछ आज की वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। तो आप समझ ही सकते हैं कि वीडियो बहुत खास है, एंड तक देखना तो बनता है। सभी देखने वालों को नमस्ते, जय माता दी। तो इसके लिए गेहूं का आटा हम ले लेंगे। छान के आप आटा यहाँ पे ले लें। जितना गेहूं का आटा है उससे आधा हमें यहाँ लेना है गुड़। गुड़ को मैंने घिस लिया है पहले। यदि आप चाहें तो गुड़ को पानी में घोल के उस पानी का भी यहाँ पे यूज़ किया जा सकता है। आपको जो इजी लगे वैसे आप बना सकते हैं इसे। पहले सूखा ही मैं गेहूं के आटे के साथ इस गुड़ को ऐसे मिला लूँगी बढ़िया से। सिंपल बनाऊंगी मैं आज इसे। आप चाहे तो यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट, कुछ मेवे या सौंफ या इलायची घिस के वो भी यहाँ डाल सकते हैं, जो जो चीज़ें आपको पसंद हो। अब डालेंगे पानी। अब आपको सबसे पहली जो आज मैं ख़ास बात बताने वाली हूँ वो ये कि आप कम पानी इसमें डालें। पहले कम पानी डाल लें, बढ़िया से एक साइड को स्पून हिलाते हुए इसे बढ़िया से मिला लें एक दो मिनट लगा के। इससे आपको ये फ़ायदा हो जाएगा कि इसमें लम्प्स या गांठें बिल्कुल नहीं आएंगी। यदि बहुत सा पानी डाल देते हैं तो लम्प्स आएगी ही आएगी, जिन्हें हटाना भी हो जाएगा आपको कुछ मुश्किल। हाँ, जब आप दो मिनट के लिए ऐसे इसे घुमाते हुए मिलाएंगे ना, उसकी वजह से ना इसमें जाली भी आएगी। जब पूड़ा बनेगा ना, बहुत ही बढ़िया मुंह में घुल जाने वाला बनेगा। जब देखें कि ये बढ़िया सा स्मूथ घोल बन गया है, कोई गांठें भी इसमें नहीं है, तो आप पानी डाल सकते हैं। अब आप घोल देखिए कि कैसा होना चाहिए। जो घोल है वो अभी वैसे हल्का पतला होगा है, हल्का गाढ़ा चाहिए, लेकिन देखिए ऐसा होना चाहिए, बिल्कुल पतला सा। अभी हमने इसको ढकना है दस मिनट के लिए ताकि आटा बढ़िया से फूल जाए। उसके बाद जो घोल है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। दस मिनट के बाद जैसे ही आप ढक्कन उठाओगे ना, एक तो आपको देखिए गेटअप बहुत अच्छी लगेगी, क्योंकि दस मिनट में जो गुड़ है वो बढ़िया से मिल गया है आटे के साथ। देखिए इसका जो पूड़ा बनेगा ना वो बहुत मुलायम, बहुत पतला, बहुत स्वादिष्ट बनने वाला है। घोल बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए, क्योंकि पतले बनेंगे, लोहे के तवे पे बनेंगे तो घोल पतला होना चाहिए। मालपुआ यदि हम बनाते हैं, जो तल के बनाते हैं, उसके लिए घोल गाढ़ा होता है, ये ध्यान देना है, पतला ही घोल बनाए, बिल्कुल ऐसा जैसा वीडियो में बनाया है। यदि आप देखने चाहते हैं ना मालपुआ कैसे बनते हैं, उसकी वीडियो भी पहले से बनी है, चैनल पे आइएगा। अब ले लेंगे लोहे का तवा, जिस पे मैं डेली चपातियाँ लगाती हूँ, उसी पे आज ये बनेगा पूड़ा। पहले बहुत अच्छे से इसे धो लें, आप विशेष ध्यान दें, क्योंकि हम देखिए परांठे बनाते हैं, नमकीन चीले बनाते हैं, तो धो लेना है बहुत अच्छे से आपने। उसके बाद लगा दीजिए घी या तेल जिसमें बनाना चाहते हैं। उसके बाद घोल लेना है। जब घोल हम लें तो इसे हल्का सा हिला लें पहले ऐसे, नहीं तो आटा ना तले में बैठ जाता है। उसके बाद तवे पे इसे डाल दें, जितने साइज का आप बनाना चाहते हो। अब आज मैं इसे जो शेप है देखिए ऐसे ही दूंगी जैसे चीले को देते हैं, इस स्पून की हेल्प से ही। मैंने घी भी उतनी ही जगह में लगाया जितने में हमने पूड़ा बनाना था। साइडों में कोई फ़ायदा नहीं होता, यदि हम सब तवे पे लगा दें ना साइडों में भी, तो वो वैसे ही जल के धुआं बन के वेस्ट हो जाता है। तो अब इसको हल्का सा सिकने देंगे। जब आपको ये ऐसा दिखे जैसा बिल्कुल इस टाइम ये है, साइडों से सूखा सूखा सा, बीच में हल्का सा अभी ये आपको देखने में लगेगा कि कच्चा है, इसी टाइम आपको इसे पलटना है। पलटना कैसे है, साइडों से हटाएंगे। ये बिल्कुल सही है जैसे कि हमें इसे पलटना होता, साइडों से हटाया, उसके बाद बीच से इसे हटा लिया। देखिए बहुत बढ़िया, एकदम जाली वाला है। ऐसा लगता है कि कोई डिज़ाइन इसमें बहुत अच्छा कैसे आया है, वो हुआ है, पता भी कैसे, एक तो सही माप के साथ, एक जो हमने दो तीन मिनट के लिए इसको घोला, दस मिनट के लिए इसे हमने फूलने के लिए डाल दिया था आटे को, वैसे ये बनते हैं। अब लो फ्लेम पे ही बनाएंगे। एक साइड से पक गया है, निचली साइड से भी इसको पकने देंगे, उसके बाद इसे उठा लेंगे। केवल दो मिनट लगते हैं एक पूड़ा बनने में, है ना। बहुत ही गजब का, एकदम कागज़ी पतले जिसे बोलते हैं ना, वो देखिए मैं आपको ना उठा के इसे दिखा देती हूँ। ये देखिए एकदम कागज़ी पतला बना है, बहुत ही बढ़िया। अब नेक्स्ट भी हम ऐसे ही बना लेंगे, क्योंकि घी पहले का ही बचा है तो मैं इसी में एक अभी पूड़ा बना दूंगी। बिल्कुल वैसे ही घोल डाला, इसे शेप दी बढ़िया सी। तो कहा जाता है हिमाचल में कि जो सावन का महीना होता है ना, उसमें हमें पूड़ा बना के खाना चाहिए, जो गुड़ वाला पूड़ा होता है, बहुत शुभ होता है। साथ ही यदि भोले बाबा को इसका भोग भी लगाते हैं ना, वो भी शुभ माना गया है। तो हिमाचल में तो ये बनता ही है सावन के महीने में। तो आप भी बताइएगा कि आपके यहाँ ये बनता है, कैसे बनता है, ये सब आप कमेंट में लिख सकते हैं। तो देखिए ये भी एक मिनट में ही हो गया है। साइडों से इसे भी हटाया, उसके बाद इसको बीच से हम हटाएंगे बिल्कुल वैसे ही। ये बिल्कुल सही है। इसे पलटने के लिए ऐसे ही आपको पलटना होगा, क्योंकि पता भी कभी क्या होता है, लोहे का तवा है, कभी बीच में यदि चिपक भी जाए ना, ये जब हम साइडों से हटाते हैं तो वो यदि चिपका भी हो तो भी पलटा जाएगा। तो देखिए ये पहले वाला है जो बढ़िया सा देखिए पक गया है। दो मैंने ऐसे बना लिए हैं, बिल्कुल ज़्यादा टाइम नहीं लगा है। आप बहुत से ऐसे बना सकते हैं। ये ऐसे हेल्दी एक स्वीट डिश है ना कि कभी भी बना के इंजॉय की जा सकती है। फैमिली में छोटे से लेके बड़ों तक जहाँ ये पसंद आती है, वहीं स्वास्थ्य के लिए भी ये जो पोड़ा है वो बहुत अच्छा होता है। अब आप इसे हल्के से ज़्यादा घी में भी बना सकते हो, बिल्कुल कम घी में भी बना सकते हो, टिश्यू पे हल्का सा घी लगाइए, तवे पे उसे लगा दीजिए। वैसे भी आप इसे बना सकते हो जैसे आपको सही लगे, लेकिन हिमाचल में मैक्सिमम जगह ये ऐसे ही बनाया जाता है। तो उठा लेंगे इसे। तो देखा कितनी आसानी से लोहे के तवे पे कम घी में बिना चिपके हुए आज हमने ये पूड़े बना लिए। तो आप भी सावन इन पूड़ों को बना के इनका आनंद उठाइए। ये आपके सेहत के लिए जहाँ बहुत अच्छे हैं, वहीं खाने में बहुत स्वादिष्ट है। देखिए कितने कागज़ी पतले बने हैं। आप इन्हें कहीं घूमने का प्लान है वहाँ ले जा सकते हैं, क्योंकि ये एक दो दिनों तक भी यदि आप इन्हें चलाएंगे तो भी ये सॉफ्ट ही होंगे। बच्चों के टिफ़िन में दीजिए। तो मुझे उम्मीद है कि वीडियो को आपने फुल एंजॉय किया होगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे है नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलेंगे ऐसी एक नई हेल्दी टेस्टी डिश के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय माता दी। ओम नमः शिवाय।